हेलो दोस्तो आप सभी का एक ने वीडियो में स्वागत है और दोस्तो आज हम लोग एक interesting essay को English में लिखने जा रहे हैं तो आज का वीडियो काफी interesting और knowledgeable है आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे दोस्तो यदि आप लोग अपनी English को improve करना चाहते हैं तो य without wasting much time let's get started now पिछले रविवार को हम एक नई सरकारी कॉलनी में shift हुए तो यह एक तरह से simple past tense में है यानि कि सबसे पहले subject फिर verb to और फिर object और यहाँ पर है पिछले रविवार को यानि कि last Sunday last Sunday काउन शीप्ट हुए हम लोग या हम यानि कि वी shifted into a new government colony और shifted to का भी यूज कर सकते हैं यदि आप किसी जगह पर shift करते हैं colony है तो घेरा हुआ जगह जरूर रहेगा इस वज़ा से आप into का भी यूज कर सकते हैं last Sunday we shifted into a new government colony इस colony में सरकारी कर्मचारी रहते हैं तो यहाँ पर है रहते हैं यानि कि simple present tense सबसे पहले subject फिर वर्व इसमें ace या yes लग सकता है और फिर object तो कौन रहते हैं सरकारी कर्मचारी ये क्या है subject तो यहाँ पर लिखेंगे यहाँ पर एक से अधीक है इसलिए वर्व में ace या yes add नहीं करेंगे the government employees live in this colony या फिर आप passive voice में भी लिख सकते हैं this colony is inhabited by the employees of the government this colony is inhabited by the employees of the government वे विभीन विभागो और मंत्रालयों से संबंधित है तो यहाँ पर लिखेंगे they belong to various departments and ministries they belong to various departments and ministries मेरे पलोस के पलोसी बहुत अच्छे हैं तो यहाँ पर लिखेंगे my next door neighbors are very good my next door neighbors are very good next door neighbors यानि के आस पास के पलोसी इन में से एक police inspector है इन में से एक one of them is a police inspector one of them is a police inspector उनका एक छोटा सा परिवार है उनका यानि के उनके पास he has a small family जैसे मेरा एक छोटा सा परिवार है I have a small family आप बोल सकते हैं he has a small family उनका बेटा एक college छात्र है his son is a college student his son is a college student या फिर is a student of a college वह बहुत बुद्धिमान ललका है he is a very intelligent boy he is a very intelligent boy वह अक्सर मुझे बहुत दिल्चस्प कहानियां सुनाते हैं तो यह simple present tense में है he अक्सर यानि की often tells me very interesting stories यहाँ पर y को हटा कर is add कर देंगे plural बनानी के लिए एक simple सा rule होता है कि y के पहले यदि consonant रहे तो y को हटा कर is add कर देते हैं और यदि भावेल रहे जैसे boy होता है ओ भावेल है तो इसमें simply ace add कर देते हैं boys often, always, never हमेशा वर्ब से पहले आता है और यहाँ पर ही परसंद singular number है इसलिए वर्ब में ace add कर देंगे he often tells me very interesting stories police inspector भी बहुत सज्जन है तो यहाँ पर लिखेंगे the police inspector is also very gentle the police inspector is also very gentle उनकी आदतें और सवभाव बहुत अच्छा है तो यहाँ पर लिखेंगे his habits and temperament या फिर nature are very good his habits and temperament are very good वह खुद को कानून और बेवस्थाकार सनरक्षक मानते हैं तो यहाँ पर मानना के लिए हम लोग consider यूज करेंगे जैसे तुम खुद को क्या समझते हो what do you consider yourself what do you think of yourself भी आप कह सकते हैं तो खुद को मानना यानि consider करना यह भी है simple present tense में तो यहाँ पर लिखेंगे he considers himself to be the custodian of law and order मालीचे आप to be नहीं भी लिखते हैं तो भी चलेगा he considers himself to be the custodian of law and order वह कभी भी अपने शक्तियों का दुरुपयोग नहीं करते हैं लेकिन हमेशा दूसरों की मदद करते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे he never misuses his power आप powers भी लिख सकते हैं but always helps others he never misuses his powers but always helps others उनकी पतनी एक धार्मिक प्रविर्ती की महिला है तो यहाँ पर लिखेंगे his wife is a religious type of या फिर sort of lady अब डारेक्ट लिख सकते हैं his wife has a religious bent of mind यानि की धर्म की तरफ जुकाब है एक तरह से धार्मिक महिला है bent का अर्थ हुआ जुकाब होना उतारू होना जैसे वह जगडने पर उतारू है he is bent on fighting इंसान एक दुसरे को मारने के लिए क्यों उतारू है why is man bent on killing each other आप इस तरीके से भी बोल सकते हैं धार्मिक के लिए आप पायस का भी यूच कर सकते हैं his wife is a पायस लेडी एक धार्मिक महिला है his wife has a religious bent of mind वह सभी की मदद करती है she helps everyone she helps everyone हमारे सामने का घर एक स्कूल के प्रिंस्पल का है तो यहाँ पाया लिखेंगे the house in front of us belongs to the principal of a school the house in front of us belongs to the principal of a school वे एक बुढ़े बेखती हैं उनकी उम्र पचास वर्स है he is an old man he is 50 years old वे इलाके के निवासियों दुआरा बहुत सम्मानित है तो इसे आप passive voice में लिख सकते हैं यानि कि सम्मान किया जाता है जैसे उसकी सम्मान की जाती है he is respected हमारे द्वारा बायस तो यहाँ पर लिखेंगे he is respected by the inhabitants of the locality आप यहाँ पर highly का भी यूज कर सकते हैं यानि कि बहुत सम्मानित he is highly respected by the inhabitants of the locality वे अपने school में उन्हें भरती करके योग्य छात्रों की मदद करते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे योग्य छात्रों की मदद करते हैं he helps the deserving students उन्हें अपने school में भरती करके by admitting he helps the deserving students by admitting them in his school वे जरूरत मंद और गरीब छात्रों को शुलक रियायतें देते हैं he he gives फी कंसेशन्स to the needy and poor students he gives फी कंसेशन्स to the needy and poor students उनका दो बेटों और एक बेटी का एक मध्यम अकार का परिवार है तो यहां पर लिखेंगे he has a medium sized family of two sons and and a daughter he has a medium sized family of two sons and a daughter वे बहुत मदद करने वाले प्रकिर्थी के हैं या नेचर के हैं दे आर आफ वेरी हेल्पिंग नेचर या सीधे आप लिख सकते हैं उनकी बेटी मेरी सहपाथी है हम एक साथ बिद्याले जाते हैं मुझे इस तरह के एक सिक्षित परिवार की कमपनी में गर्व है यानि के उनके साथ रहने में गर्व महसूस करता हूं तो यहां पर आप लिखेंगे आप प्राउड तो बी इन दर कमपनी कमपनी का यहां पर अर्थ हुआ संगती of such a well-educated family I am proud to be in the company of such a well-educated family हमारे घर के पीछे रहने वाला परिवार एक बुरा परिवार है तो यहां पर लिखेंगे the family that lives at the back of my house is a bad family the family that lives at the back of my house is a bad family इस परिवार के सदसियों को अच्छे सिस्टा चार और बिनम्र बेभार के बारे में बहुत कुछ सीखने की जरूरत है जैसे मुझे सिखने की जरूरत है I need to learn तो यहां पर है इस परिवार के सदसियों को यह है subject the members of this family और संख्या एक से थीख है इसलिए नीड लिखेंगे need to learn a lot about good manners and polite behavior the members of this family need to learn a lot about good manners and polite behavior परिवार का परमुख केंदर सरकार के साथ एक सहायक है the head of the family the head of the family is an assistant with the central government उसका बेभार असभ्य है his behavior is impolite यह फिर आप कह सकते हैं incivilized यह फिर आप कह सकते हैं rude his behavior is rude उन्होंने तुछ चीजों पर कई लोगों के साथ जगडा किया है यह present perfect tense में जैसे वह गया है he has gone तो उन्होंने जगडा किया है he has quarreled कई लोगों के साथ with many people तुछ चीजों पर over trivial यह फिर petty things trivial यानि की छोटी मोटी बात या petty यानि की जो unimportant है तुछ है he has quarreled with many people over trivial things उनके बच्चे बहुत शरारती है his children are very mischievous his children are very mischievous उनकी मा भी एक भैयानक महिला है their mother is also a terrible lady their mother is also a terrible lady वह अक्सर अपने बच्चों को डाटती है she often scolds her children अधिकान्स लोगों का इस परिवार के साथ बातचीत नहीं होती है तो यहाँ पर लिखेंगे most of the people अप यहाँ पर लिख सकते हैं of this locality अपने एसी अधिकिक टर्म्स यानी बातचीत होना on visiting terms यानि की आना जाना होना जैसे मेरा उनके यहाँ आना जाना नहीं होता है we are not on visiting terms with them और हमारा उन लोगों के साथ बाच्चित नहीं होता है we are not on speaking terms with them most of the people of this locality are not on speaking terms with this family लेकिन मेरे अधिकान्स प्लोसी मेरे दोस्त है तो यहाँ पर लिखेंगे but most of our neighbors are our friends but most of our neighbors are our friends वे समाजिक हैं और मदद करने की सोच रखने वाले हैं कभी कभी पलोसी रिष्टेदारों से भी ज्यादा मददगार होते हैं sometimes neighbors are more helpful than relatives हमें अपने प्लोसियों से दोस्ती बनाए रखनी चाहिए we should always create an atmosphere of friendship अमंग अर नेवर्स आप सोट में भी लिख सकते हैं we should always maintain friendship अमंग आर नेवर्स या फिर we should always create an atmosphere of friendship अमंग आर नेवर्स यानि की हमारे प्लोसियों के बीच दोस्ती का वातावरन हमेशा create करके रखना चाहिए we should always create an atmosphere of friendship अमंग आर नेवर्स आई होब फिरेंड्स आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा यदि यह मेरा effort आप लोग को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा आप चाहें तो कुछ रुपियों की सूपर थैंक्स भी कर सकते हैं और मेरे दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिए ओल्राइट डियर फ्रेंड्स थैंक्स पर वाचिंग एब अग्रेट डेए